राधे राधे मित्रों आपका स्वागत है Motivational with MS चैनल में दोस्तों, श्री कृष्ण कहते हैं कि सच बोलना एक नैतिक गुण माना जाता है हमारे समाज, संस्कृती और धर्मों में सच बोलने की बड़ी महत्ता है इसे इमानदारी, निश्पक्षता और नैतिकता का प्रतीक माना जाता है लेकिन जब एक व्यक्ती हर परिस्थिती में सच बोलता है भले ही वह कड़वा या कठोर हो तो वह सामाजिक और व्यावहारिक चुनौतियों का सामना करता है ऐसी स्थिती में कहा जाता है कि सच बोलने की बीमारी उस व्यक्ती को कहीं भी एड़जस्ट नहीं होने देती यह एक गहन विशय है जिसके कई सामाजिक, व्यक्तिगत और मनोवैज्ञानिक पहलू होते है सच बोलना सही है या नहीं इसका मूल्यांकन परिस्थिती पर निर्भर करता है उदाहरण के लिए एक न्याया धीश को सत्य के आधार पर फैसला देना होता है लेकिन व्यक्तिगत संबंधों में हर बात का सच बोलना हमेशा लाभधायक नहीं होता कई बार सच बोला जाना लोगों के बीच तनाव और दरार पैदा कर सकता है लोग अक्सर यह उम्मीद करते हैं कि सामने वाला व्यक्ति उनके मनो नुकूल बातें कहे जब कोई व्यक्ति बिना किसी रोक टोक के हर बात का सच बोलता है तो वह अन्य लोगों की भावनाओं को आहत कर सकता है चाहे उसकी नियत कितनी भी सही क्यों नहो सच बोलने वाले व्यक्ति के मन में यह भावना होती है कि वह नैतिक्ता के सबसे उच्च स्तर का पालन कर रहा है और यह सही भी है लेकिन समाज की संरचना बहुत जटिल होती है यहां हर व्यक्ति अलग-अलग द्रिष्टिकोन, आदर्ष और अपेक्षाएं रखता है एक व्यक्ति जो हर बात का सच बोलता है वह इन विविधताओं से सामंजस्य बैठाने में कठिनाई का सामना कर सकता है समाज में सफलता पूर्वक रहने के लिए लोगों को केवल सत्य ही नहीं, बलकि सूक्ष्मता और व्यावहारिकता की भी जरूरत होती है व्यक्तिगत संबंधों में सच बोलना एक और जटिल मुद्दा है दोस्ती, पारिवारिक संबंध और प्रेम संबंध भावनाओं पर आधारित होते हैं इनमें भावनात्मक समझ और सहनशीलता की जरूरत होती है अगर हर बार हर बात का सच बोला जाए, तो यह रिष्टों को नुकसान पहुँचा सकता है उदाहरण के लिए यदि किसी दोस्त ने नया कपड़ा खरीदा हो और वह उसे दिखाते समय आपसे राय मांगे और यदि वह वस्त्र वास्तव में आपको अच्छा नहीं लगे, तो उसे यह सच बता देना उसे आहत कर सकता है सच बोलने की यह आदत कई बार व्यक्तिगत संबंधों में दूरी का कारण बन सकती है ऐसा व्यक्ति जो हर बात का सच बोलता है, उसे लोग असमवेदनशील या कठोर मान सकते हैं और धीरे-धीरे उससे दूरी बनाने लगते हैं कार्यक्षेत्र में भी सच बोलने की आदत एक बड़ी चुनौती बन सकती है कार्यक्षेत्र में कई बार लोगों को कूटनीतिक रूप से बोलना पड़ता है यहाँ पर बहुत सारी बातों को सीधे तोर पर कहने की बजाए रणनीतिक तरीके से व्यक्त किया जाता है यदि कोई व्यक्ति यहाँ हर बात का सच बोलता है तो वह अपने सहकर्मियों और उच्चाधिकारियों के साथ तनावपूर्ण संबंध बना सकता है. उदाहरण के लिए यदि किसी बॉस का निर्णय गलत हो और आप उसे यह बात सीधे कह दें, तो यह आपके कार्यक्षेत्र में आपकी छवी पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है. ऐसे माहौल में सच बोलना आपकी इमानदारी को दर्शा सकता है, लेकिन यह आपके करियर के लिए बाधक भी बन सकता है. लोग सच को उस तरीके से नहीं लेते, जिस तरीके से आप उसे व्यक्ष करते हैं. कई बार लोग सच सुनना पसंद नहीं करते, और यह कार्यस्थल में आपकी लोग प्रियता और संबंधों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है. जो लोग हर बात का सच बोलते हैं, वे अक्सर मानसिक तनाव का अनुभव कर सकते हैं. यह तनाव इस कारण होता है कि उन्हें लगता है कि वे समाज या अपने व्यक्तिगत संबंधों में ठीक से फिट नहीं हो पा रहे हैं. कई बार ऐसा व्यक्ति समाज से अलग थलग महसूस करने लगता है. उसे यह समझ में नहीं आता कि उसकी इमानदारी को लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं. सच बोलने वाले व्यक्ति को यह भी महसूस हो सकता है कि उसे अपने आसपास के लोगों से अपेक्षित, समर्थन और सम्मान नहीं मिल रहा. जब हर बार सच बोलने पर उसे आलोचना का सामना करना पड़ता है तो यह उसकी मानसिक स्थिती को प्रभावित कर सकता है. व्यक्ति को अपने उपर संदेह होने लगता है और उसे यह समझ में नहीं आता कि वह किस प्रकार से अपनी बात कहे ताकि लोग उसकी भावना को सही ढंग से समझ सकें. समाज में रहने के लिए कुछ अनकहे नियम होते हैं. इन में से एक यह है कि हर व्यक्ति को हर स्थिती में सच नहीं बोलना चाहिए. समाज में एक सामूहिक सहमती होती है कि कुछ बातें सिर्फ परिप्रेक्ष के आधार पर कही जाएं, न कि उनकी वास्तविक्ता के आधार पर. यह सहमती समाज के सुचारू रूप से चलने के लिए जरूरी होती है. ऐसे में एक व्यक्ति जो हमेशा सच बोलता है, वह इन सामाजिक नियमों के विपरीत जा सकता है. यह समाज के साथ उसके सामंजस्य को कठिन बना देता है. उसे दूसरों के साथ तालमेल बिठाने में कठिनाई होती है, क्योंकि वह हर बात को उसी रूप में देखता और प्रस्तुत करता है, जैसी वह होती है, जबकि समाज में लोग कई बार चीजों को उनके संदर्भ के अनुसार लेते हैं, न कि उनकी वास्तविक्ता के अनुस सच बोलने और समाज में सामंजस्य बिठाने के बीच संतुलन बनाना आवश्यक है, एक स्वस्थ और प्रभावी समाज में सफल होने के लिए, व्यक्ति को सच और सामंजस्य के बीच एक समझदारी भरा रास्ता चुनना होता है, इसका मतलब यह नहीं है कि सच बोलना गलत है, बलकि इसका मतलब है कि व्यक्ति को यह समझना चाहिए कि कब और कैसे सच को प्रस्तुत किया जाए, एक कुशल व्यक्ति वह होता है जो सच बोलते हुए भी दूसरों की भावनाओं का खयाल रखता है, वह परिस्थिति के आधार पर अपनी बात को इस प्रकार प्रस्त आवश्यक है, सच बोलने की आदत एक गुण है, लेकिन यह तभी सकारात्मक मानी जाती है जब इसे सही समय और सही स्थान पर प्रयोग किया जाए, जिस व्यक्ति को हर समय सच बोलने की बीमारी होती है, सच बोलना एक ऐसी आदत है जिसे हर कोई सराहता है, लेकिन जब यह आदत एक व्यक्ति की पहचान बन जाती है, तो उसका जीवन कैसा हो सकता है, इस सवाल का जवाब हमें मोहन की कहानी में मिलता है, मोहन एक छोटे से गाव में रहने वाला सामान्य व्यक्ति था, जिसकी पहचान केवल एक बात से थी, वह कभी जूट नहीं बोलता था, सच इमानदारी सबसे बड़ी संपत्ति है, बचपन से ही मोहन ने यह बात अपने दिल में बैठा ली थी, चाहे कितना भी मुश्किल समय क्यों न हो, उसने कभी जूट नहीं बोला, दोस्त उसे मजाक में सच्चा मोहन कहते थे, मोहन का गाव भी बहुत साधारन था, गाव के हर व्यक्ति को मोहन पर भरोसा था, क्योंकि वह कभी जूट नहीं बोलता था, अगर कोई जगड़ा होता या किसी बात पर विवाद होता, तो लोग मोहन से राय मांगते थे, क्योंकि वे जानते थे कि वह जो कहेगा, वह सच होगा, मोहन का सच बोलने का स्वभाव, धीरे धीरे उसके लिए एक बोज बनने लगा, एक दिन गाव के मुखिया का बेटा रामू, गाव की एक लड़की से चिपकर मिल रहा था, यह बात गाव में किसी को नहीं पता थी, लेकिन मोहन को यह बात मालूम हो गई, जब गाव में इस बात का हल्ला हुआ, कि रामू किस से म आराज हो गए, मुखिया ने मोहन को चेतावनी दी कि वह इस बात को गाव में और न पहलाए, वरना इसके गंभीर परिणाम होंगे, मोहन के लिए यह एक कठिन समय था, वह जानता था कि वह सच बोलने के कारण मुश्किल में पढ़ सकता है, लेकिन फिर भी उसने अपनी आदत नहीं छोड़ी, धीरे धीरे गाव के कई लोग उससे दूरी बनाने लगे, क्योंकि वे डरते थे कि कहीं मोहन उनके बारे में भी कोई सच्चाई न बता दे, समय के साथ मोहन गाव में एक अजीब व्यक्ति के रूप में जाना जाने लगा, लोग उससे बात करने से क गतराने लगे, यहां तक कि उसकी शादी की बाद भी तूट गई, क्योंकि लड़की वालों को डर था कि मोहन के सच बोलने की आदत उनके परिवार के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकती है, मोहन अकेला हो गया, उसके अपने भी उसे समझने में असफल रहे, वह सोचने ल गाव की पंचायत में किसी ने जूटा आरोप लगाया कि मोहन ने चोरी की है, मोहन को बुलाया गया और उस पर आरोप लगाये गए, मोहन ने खुद को निर्दोश साबित करने के लिए वही किया जो वह हमेशा करता था, उसने सच बोला, लेकिन इस बार सच बोलने से उसक की बातों पर किसी ने विश्वास नहीं किया, गाव वालों ने मान लिया कि मोहन ने चोरी की है, क्योंकि उसकी सच्चाई अब उनके लिए बोज बन गई थी, मोहन को गाव से निकालने का फैसला किया गया, उस रात जब मोहन ने अपना सामान बांधा और गाव छोड़ने की तैयारी की, तब कुछ लोग आए और उससे माफी मांगी, उन्होंने कहा कि उन्हें मोहन पर विश्वास था, लेकिन समाज के दबाव में वे सच का साथ नहीं दे सके, मोहन ने कुछ नहीं कहा, बस एक छोटी सी मुस्कान के साथ उन्हें अलविदा कहा, गाव छोड़न के बाद मोहन ने पास के शहर में जाकर एक छोटा काम शुरू किया, वहां भी उसकी सच्चाई की आदत धीरे-धीरे लोगों को पता चली और उसे सम्मान मिलने लगा, शहर में लोग उसके इमानदारी की कद्र करने लगे, कुछ समय बाद गाव में एक बड़ी प्राक्रत आपदा आई, गाव के लोगों को मदद की जरूरत थी, लेकिन कोई भी उनकी मदद के लिए तयार नहीं था, मोहन ने गाव वालों की हालत सुनी और बिना किसी द्वेश के उनकी मदद के लिए लोट आया, उसने शहर के लोगों से सहायता एकत्र की और गाव में राहत साम पगरी पहुँचाई, गाव वालों को अपनी गलती का एहसास हुआ, उन्होंने मोहन से माफी मांगी और उसे वापस गाव में रहने के लिए कहा, मोहन ने कहा, मैंने कभी सच बोलना नहीं छोड़ा और नहीं छोडूँगा, अगर आप सच को सहन नहीं कर सकते तो मैं मिलता है, लेकिन अंत में सच की ही जीत होती है, मोहन ने अपने जीवन में सच्चाई की कीमत चुकाई, लेकिन उसने कभी अपनी इमानदारी को नहीं छोड़ा, वह अकसर समाज में एड़्जस्ट करने में कठिनाई का सामना करता है, उसे इस बात का ध्यान रखना कि समाज केवल तर्क और तथ्य के आधार पर नहीं चलता, बलकि भावनाओ, धारणाओ और सहमती के आधार पर भी चलता है, यदि किसी व्यक्ति को समाज में सफलता पूरवक रहना है, तो उसे यह समझना होगा कि केवल सच बोलना ही पर्याप्त नहीं है, बलकि उसे इस का भी ध्यान रखना होगा कि वह अपने सच को किस प्रकार से प्रस्तुत करता है। समाज में सामंजस्य स्थापित करने के लिए व्यक्ति को सच के साथ साथ व्यावहारिक्ता और समवेदन शीलता का भी परिचय देना आवश्यक है। तो दोस्तों आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेर और सब्सक्राइब करना न भूले। जय राधे कृष्णा।